लोन के लिए तो अलग से टेबल बनेगी, उसमें आपका लोन नंबर भी होगा एट्रीब्यूट, जेड भी होगा एट्रीब्यूट और पी भी होगा एट्रीब्यूट, ठीक हो गया। और यहाँ पर जो रिलेशनशिप है वो मैनी टू वन का रिलेशनशिप है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे रिलेशनल मॉडल की, जानेंगे रिलेशनल मॉडल क्या है और कैसे आप किसी भी ई आर मॉडल को रिलेशनल मॉडल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले बात करेंगे रिलेशनल मॉडल है क्या, फिर हम बात करेंगे उसके कन्वर्जन की, कैसे हम कन्वर्ट करते हैं ई आर मॉडल को रिलेशनल मॉडल में। तो देखिए, रिलेशनल मॉडल के एग्जांपल हम पहले से देखते हुए आ रहे हैं अपनी वीडियो में। जब भी मैंने आपको टेबल को रिप्रेजेंट करके दिखाया है, जब भी मैंने आपको इस तरह से कोई फॉर्मेट दिखाया है जहाँ पर आपकी टेबल है, ठीक है, जिसमें आपके कॉलम्स हैं या फिर रोज हैं, तो वो एक्चुअली में क्या है, एक रिलेशनल मॉडल का रिप्रेजेंटेशन होता है, ठीक है। तो रिलेशनल मॉडल में हम लोग टेबल की फॉर्म में क्या करते हैं, अपने रिलेशंस को रिप्रेजेंट करते हैं। अब रिलेशन कहने का मतलब है कि एंटिटी हो गया, रिलेशनशिप हो गया या फिर एट्रीब्यूट्स हो गया, उसको टेबल की फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। इन्हीं टेबल को हम लोग यहाँ पर रिलेशन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर रिलेशनशिप और रिलेशन में आपको फर्क समझना होगा। रिलेशन मतलब टेबल से, ये जो टेबल होगी ये एक रिलेशन है, ये एक टेबल है। अब देखिए टेबल में कौन कौन सी चीज़ें क्या क्या बनती हैं। देखिए टेबल में सबसे पहले जो टेबल का नेम होगा वो आपका एंटिटी का नेम होगा, ठीक है। एंटिटी का नेम ही आपका टेबल का नेम बनता है। ऐसा कोई आपका फिक्स लॉजिक नहीं है कि आप एंटिटी के नेम को ही टेबल का नेम रखें, लेकिन उससे मिलता जुलता होना चाहिए। अगर स्टूडेंट लिखा है आपने तो स्टूडेंट टेबल इस तरीके से आप नेम लिख सकते हैं या एंटिटी का नेम दे सकते हैं, या तो सेम रख लीजिए या तो उससे मिलते जुलता रखिए, ठीक है। अगर कोई एंटिटी है, ठीक है, स्टूडेंट नेम की, तो उसके टेबल का नेम मैं भी क्या रखूंगा, स्टूडेंट ही रखूंगा, ताकि मुझे बाद में कंफ्यूजन ना हो, ठीक हो गया। अब यहाँ पर जो कॉलम्स होंगे, ठीक है, ये कॉलम्स होते हैं आपके जो वर्टिकली असाइन होते हैं, ये आपके रोज होते हैं जैसे एक्सेल में होते हैं, ठीक है। रोज में क्या आते हैं, आपके डाटा आता है, और कॉलम में जो पहला वैल्यू होती है, ठीक है, वो एट्रीब्यूट को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। जैसे अगर स्टूडेंट का आईडी है तो स्टूडेंट आईडी यहाँ पर आएगा, नेम यहाँ पर आएगा, फोन नंबर यहाँ पर आएगा, ठीक है, बाकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आएगी, बाकी एट्रीब्यूट्स यहाँ पर आएंगे आपके, ठीक है। फिर नेक्स्ट लाइन से क्या होगा, यहाँ पर हम लोग रखना स्टार्ट करेंगे, जैसे स्टूडेंट की आईडी क्या है, उसका नेम क्या है, ठीक है, उसका फोन नंबर क्या है और बाकी इन्फॉर्मेशन क्या क्या है, ठीक है। अब देखिए कैसे कैसे डिफरेंट डिफरेंट एंटिटीज को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, उसके लिए मैं यहाँ पर पूरा डिटेल में इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ आपके लिए, ठीक है। अब यहाँ पर प्राइमरी की क्या होती है, फॉरेन की क्या होती है, ये मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, ठीक है, रिलेशन मॉडल स्टार्ट होने से पहले कि प्राइमरी क्या होती है, फॉरेन की क्या होती है, आपके रेफरेंशियल टेबल क्या होती है, ठीक है, कैसे फॉरेन की प्राइमरी की को रेफरेंस करती है, ठीक है, और जो रेफरेंसिंग टेबल होती है उसको रेफरेंसिंग टेबल क्यों कहा जाता है, और जो रेफरेंस टेबल उसको रेफरेंस टेबल क्यों कहा जाता है, क्या उसमें कंस्ट्रेंट्स आपके लगते हैं, क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखनी चाहिए, वो पहले ही बता चुका हूँ आपको रिलेशन मॉडल स्टार्ट होने से पहले। तो अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो जरूर देखिए, और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको चाहे DBMS थोड़ा बहुत आता ही क्यों ना हो, आप इसको एक बार स्टार्टिंग से फिर से देखिए, ठीक है, टू एक्स में देखिए चाहे वन पॉइंट फाइव एक्स में देखिए, लेकिन देखिए जरूर, क्योंकि यहाँ पर कुछ कुछ ऐसे मैंने कॉन्सेप्ट बताए हैं जो आपके कोर्स में नहीं है, जो आपको बुक्स में नहीं मिलेंगे, लेकिन वो आपके इंटरव्यू में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लोग समझेंगे स्ट्रॉन्ग एंटिटी।
स्ट्रॉन्ग एंटिटी मतलब स्टूडेंट एक स्ट्रॉन्ग एंटिटी है, ठीक है। अगर मैं इसका कोई कोर्स बनाता हूँ तो वो भी एक स्ट्रॉन्ग एंटिटी है, ठीक है। तो ये जितनी भी स्ट्रॉन्ग एंटिटी होती है वो कैसे रिप्रेजेंट होती है, सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ता है, स्ट्रॉन्ग एंटिटी की टेबल बनानी पड़ती है। क्या करेंगे, क्रिएट अ टेबल करेंगे, use the attribute of a strong entity as a column in the table. Column मतलब जो मैंने आपको बताया ये कॉलम, ठीक है, कॉलम की तरह रिप्रेजेंट करेंगे और कोई भी प्राइमरी की आप चूज कर सकते हैं, ठीक हो गया। जैसे कि मान लीजिए मैंने एक एंटिटी ली लोन, ठीक है, इस लोन का एक लोन नंबर होगा जो कि प्राइमरी की होगा और एक अदर एट्रीब्यूट होगा, अमाउंट कह लीजिए, ठीक है। अब इसको टेबल में कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, तो सबसे पहले मैं एक टेबल बना लूंगा, ठीक है। इसमें दो ही कॉलम होंगे क्योंकि इसमें दो ही एट्रीब्यूट है, इसलिए दो ही कॉलम रख रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, लोन का नंबर आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा अमाउंट, और यहाँ पर डिटेल इन्फॉर्मेशन भरनी शुरू हो जाएगी। ये वन टू थ्री फोर ये एक लोन नंबर है जिसका अमाउंट है पचास हजार, इस तरीके से। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, इसका स्कीमा कैसे होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, स्कीमा लिखने के लिए सबसे पहले आपको लिखना पड़ता है एंटिटी का नेम। एंटिटी का नेम क्या है, लोन है, ये आपका टेबल का नेम बनेगा। इस टेबल का नाम क्या होगा, लोन। और फिर आप एट्रीब्यूट सकते हैं, एट्रीब्यूट वन कॉमा एट्रीब्यूट टू, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रखूंगा, लोन रखूंगा, ठीक है, लोन का नंबर रखूंगा और अमाउंट रखूंगा, ठीक है। अगर और एट्रीब्यूट्स होंगे तो कॉमा लगा के उनको भी रखूंगा। तो ये इसका क्या है, रिलेशनल स्कीमा है, इसका स्कीमा, इसको किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है आपका, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं वीक एंटिटी की। वीक एंटिटी क्या होती है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। अगर नहीं पता है तो ईआर मॉडल के कॉन्सेप्ट को देखिए, उसकी वीडियो को देखिए, फिर इस वीडियो में जंप कीजिए, ठीक है। एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। एक एंटिटी बनाई मैंने लोन नेम से, ठीक है, अभी ऊपर बनाई है, ठीक है। इसका रिलेशनशिप रहेगा पेमेंट के साथ, लोन की पेमेंट। और जैसा कि हमें पता है कि जो पेमेंट है वो क्या है, एक वीक एंटिटी है, और ये जो रिलेशन है वो क्या है, एक वीक रिलेशन है। कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे कि पेमेंट का नंबर क्या है, ठीक है, और बाकी एट्रीब्यूट इनको मैं ए बी नेम दे रहा हूँ, ठीक है। लोन, लोन का आपको पता है, सबसे पहले लोन का नंबर होगा, एल नंबर रखा मैंने लोन नंबर, ठीक है, और बाकी के एट्रीब्यूट होंगे, इनको मैं जेड और पी नेम दिया मैंने। अब इसको टेबल में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो देखिए वीक एंटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको करना पड़ता है, सबसे पहले जो ईच वीक एंटिटी है उसको टेबल में रिप्रेजेंट करना पड़ता है, मतलब पेमेंट की हमें एक टेबल बनानी पड़ेगी। अब जो पेमेंट की टेबल होगी इसमें कौन कौन से एट्रीब्यूट आएंगे, सबसे पहले जो पेमेंट के एट्रीब्यूट होंगे वो सब तो आएंगे ही आएंगे, जैसे पेमेंट का number, P number, A attribute और बी एट्रीब्यूट, एक और एट्रीब्यूट आएगा यहाँ पर लोन नंबर भी आपका यहाँ पर एट्रीब्यूट आएगा, ठीक है। और ये किसकी तरह एक्ट करेगा, ये फॉरेन की की तरह एक्ट करेगा। लोन के लिए तो अलग से टेबल बनेगी, उसमें आपका लोन नंबर भी होगा एट्रीब्यूट, जेड भी होगा एट्रीब्यूट और पी भी होगा एट्रीब्यूट, ठीक है। दो टेबलें बनेंगी, एक लोन के लिए बनेगी, एक पेमेंट के लिए बनेगी, और पेमेंट में तीन एट्रीब्यूट होंगे, उसके साथ साथ एक और एट्रीब्यूट आपका ऐड होगा, ठीक है, लोन नंबर वाला, ठीक है। और इसमें प्राइमरी की क्या होगी, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा वही आपकी प्राइमरी की होगी, ठीक है। तो इसका स्कीमा अगर मैं लिखूं तो किस तरह से लिख सकता हूं, तो इसका स्कीमा देखिए यहाँ पर उतार रहा हूं मैं। सबसे पहले लोन, लोन का स्कीमा लोन नेम से टेबल होगी, ठीक है, जिसमें आपका लोन का नंबर होगा, दूसरा होगा आपका अमाउंट या फिर पेमेंट, ठीक है, और जेड और पी, ये मैंने एट्रीब्यूट दे दिया, और ठीक है एक अमाउंट नेम से भी रख लीजिए यहाँ पर। और एक और बनेगा आपका पेमेंट की टेबल, पेमेंट की टेबल बनेगी, इसमें क्या होगा आपका loan number, payment number, A attribute होगा और बी एट्रीब्यूट होगा, ठीक है। और यहाँ पर जो प्राइमरी की बनेगी वो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बनेगी, लोन नंबर और पेमेंट नंबर के कॉम्बिनेशन से। और यहाँ पर क्या होगी प्राइमरी की, ये लोन नंबर होगा, ठीक है। इस तरह से वीक एंटिटी को आप लोग रिप्रेजेंट करेंगे। अब आ जाता है हमारा सिंपल एट्रीब्यूट, कंपोजिट एट्रीब्यूट और मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट। देखिए सिंपल एट्रीब्यूट जो होता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए ज़्यादा कोई मशक्कत नहीं करनी पड़ती, उसको डायरेक्ट आप कॉलम की तरह रिप्रेजेंट कर लेंगे, जो कि हम अभी तक कर रहे हैं। बात आएगी कंपोजिट एट्रीब्यूट को कैसे रिप्रेजेंट करें। अगर मान लीजिए मैंने एक एट्रीब्यूट है मेरा फोन, फोन नहीं एड्रेस रखते हैं। अब एड्रेस जो होगा उसमें सिटी नेम होगा और आपका गली का नंबर होगा, कॉलोनी नंबर, बाकी की इन्फॉर्मेशन होगी, स्ट्रीट नंबर, जो भी है, ठीक है। इसको कैसे लिखेंगे, ठीक है, इसके लिए हम लोग कुछ नहीं करेंगे, इसके लिए हम लोग सिंपल एक टेबल बनाएंगे। और ये जो एट्रीब्यूट है किसी एंटिटी का एट्रीब्यूट है, एंटिटी मतलब स्टूडेंट मान लीजिए, स्टूडेंट का एड्रेस है ये, ठीक है। तो स्टूडेंट में बाकी इन्फॉर्मेशन आएगी, जैसे वो सब यहाँ आ गई, A B C D, roll number, I D, phone number, जो भी था, ठीक है। अब एड्रेस कैसे स्टोर करेंगे, यहाँ पर एड्रेस लिखेंगे ए डी डी एड्रेस और city number, A D D address और colony number, A D D address और स्ट्रीट नंबर, इस तरीके से पता चले कि एड्रेस का सिटी नंबर है, एड्रेस का कॉलोनी नंबर है, एड्रेस का स्ट्रीट नंबर है, ठीक है। तो इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, तीन कॉलम एक्स्ट्रा बन जाएंगे आपके। इसको आप कॉलम नहीं बनाएंगे, ये ए डी डी को, एड्रेस को कॉलम नहीं बनाएंगे, किसको कॉलम बनाएंगे, सिटी नंबर को, कॉलम नंबर को और स्ट्रीट नंबर को, ठीक है। सिटी नंबर, कॉलोनी नंबर और स्ट्रीट नंबर को आप क्या बनाएंगे, एट्रीब्यूट बनाएंगे, तीन एट्रीब्यूट बनेंगे। अगर इसके एक और एट्रीब्यूट होता, मतलब ये चार पार्ट्स में डिवाइड होता, तो कितने एट्रीब्यूट बनते, चार एट्रीब्यूट बनते, ठीक है। मतलब चार कॉलम आप ऐड करते, ठीक हो गया। इस तरह से तोड़ेंगे कंपोजिट एट्रीब्यूट को। अब आ जाता है आपका मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट। अब देखिए मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट क्या होता है। मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट में हम बताएं मल्टीपल वैल्यूज होती हैं, ठीक है। जैसे सिंपल मैंने लिया एम्प्लॉय, ठीक है, उसके पास एक फोन नंबर होगा जो कि आपका मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट है, ठीक है। फोन नंबर ये क्या है, आपका फोन नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है क्या। बाकी के एट्रीब्यूट्स भी होंगे, जेड नेम से दे दिया, पी नेम से दे दिया और एक्स नेम से दे दिया, ठीक है। इसकी टेबल कैसे बनेगी, सबसे पहले क्या करेंगे, एक हम टेबल बनाएंगे सिंपल टेबल, जिसमें एम्प्लॉय की इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है। इसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन आएगी, पी आएगा, जेड आएगा, एक्स आएगा, ठीक है, ये सब एट्रीब्यूट आ जाएंगे। इसमें फोन एट्रीब्यूट नहीं आएगा, ये चीज ध्यान रखिएगा कि फोन वाला एट्रीब्यूट नहीं आएगा। फोन वाले एट्रीब्यूट के लिए हम लोग अलग से टेबल बनाएंगे, इसको आप कोई भी नेम दे सकते हैं, जैसे एम्प्लॉय, मतलब दो टेबल बनेंगे यहाँ पर, एक एम्प्लॉय की बनेगी, एम्प्लॉय फोन की बनेगी। अब इसमें इंफॉर्मेशन क्या क्या आएगी, सबसे पहले तो यहाँ पर आ जाएगी एम्प्लॉय की आईडी, और यहाँ पर ऐड कर लीजिए कि एम्प्लॉय की आईडी भी है, ये प्राइमरी की है, एम्प्लॉय की आईडी, ई आईडी प्राइमरी की है, एम्प्लॉय की आईडी आएगी और साथ में आएगा फोन नंबर। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा वो यहाँ पर प्राइमरी की की तरह एक्ट करेगा, ठीक है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन, दो टेबल बनेंगी, सबसे पहले एक एम्प्लॉय बनेगा, दूसरा आप कोई भी नेम दे सकते हैं, मैंने यहाँ पर एम्प्लॉय फोन दिया है, ठीक है, ये आप एम्प्लॉय फोन नंबर भी दे सकते हैं। इसमें सबसे पहले आएगा एम्प्लॉय की आईडी, ठीक है, जो एंटिटी है उसकी आईडी आएगी, उसको एज अ फॉरेन की लिया जाएगा, और फिर दूसरा जो एट्रीब्यूट आएगा वो आएगा फोन नंबर।
ठीक है, जो फ़ोन नंबर है, ठीक है, उस तरह से डाटा इसमें स्टोर होगा, ठीक हो गया। यहाँ पर आपका लिखा हुआ है, इसको पढ़ सकते हैं आप या फिर इसको डायरेक्ट समझ लीजिए। अब देखिए जो ड्राइव एट्रीब्यूट होता है, जैसे एज वगैरह हो गया, इनको हम लोग निकालने की जरूरत नहीं पड़ती है, इसको हम रिप्रेजेंट नहीं करते हैं रिलेशन टेबल में, क्योंकि हम वो किसी भी लॉजिक से या फिर एपीआई के द्वारा रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन दिखा सकते हैं, उनको स्टोर करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करेंगे रिलेशनशिप की, कि जो रिलेशनशिप है उसको कैसे दिखाते हैं। उसके लिए अगर यहाँ पर देखेंगे आप क्या लिखा है कि वन टू वन रिलेशन है। जब वन टू वन मतलब जो आपका रिलेशन होता है जब वन टू वन का होता है, तो इस तरह का जब रिलेशन होता है, मैंने इसको एंटिटी को नेम दिया ए वन एंटिटी, इसका नेम दिया ए टू एंटिटी, ये कोई रिलेशन है आर, ठीक है। तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इसको हम लोग सिंपली क्या करेंगे, हर एक एंटिटी की एक टेबल बना देंगे, एक ए वन टेबल होगी जिसके कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे, उन एट्रीब्यूट को हम लोग ऐड कर लेंगे। जैसे मैंने नेम दिया इसको पी, क्यू और एक्स, ठीक है। इस एट्रीब्यूट को मैंने नेम दिया अल्फा, बीटा और गामा, ठीक है, अल्फा बीटा मैंने इनको नेम दिया। तो यहाँ पर जो टेबल का नेम होगा ए वन होगा, ठीक है, उसमें आ जाएंगे आपके पी, क्यू और एक्स, और पी क्या है इसमें प्राइमरी की है, ठीक है। दूसरा जो हो जाएगा ए टू, इसमें भी आपके क्या आएंगे अल्फा, बीटा और अल्फा इसमें प्राइमरी की है, अल्फा यहाँ पर प्राइमरी की है, ठीक है। और यहाँ पर दोनों में से किसी में भी आप ऐसा फॉरेन की ऐड कर सकते हैं दूसरे एट्रीब्यूट की, दूसरे एंटिटी की प्राइमरी की को, ठीक है। अगर मैं देखिए ए वन में क्या कर सकता हूँ, अल्फा ले सकता हूँ एज अ प्राइमरी की, ठीक है, ये भी मैं कर सकता हूँ। और दूसरा क्या कर सकता हूँ मैं, और क्या कर सकता हूँ कि ए मैंने बनाया, इसमें पी रखा, क्यू रखा और एक्स रखा, और यहाँ पर मैंने ए टू जो है, ठीक है, दूसरा जो एंटिटी है उसकी जब मैंने टेबल बनाई तो वहां पर मैंने अल्फा रखा जो प्राइमरी की है, बीटा रखा और एक फॉरेन की रखी जो कि है पी। तो यहाँ पर क्या लिखा है, include a foreign key in a one of the tables to stabilize one of one relation. तो यहाँ पर दोनों में से किसी में भी आप क्या कर सकते हैं, फॉरेन की को रख सकते हैं, ठीक है। चाहे आप इसमें रख लीजिए फॉरेन की को, ठीक है, या फिर आप ए टू में फॉरेन की को क्रिएट कर लीजिए, ठीक है। और ये रेफरेंस किसको करेगी, दूसरी एंटिटी को करेगी, ठीक हो गया। अभी देखिए कंफ्यूजन हो रही, कोई बात नहीं, ठीक है, वैसे इतना कंफ्यूजिंग है नहीं ये कॉन्सेप्ट। जब हम आपका ई आर मॉडल को कन्वर्ट करेंगे रिलेशनल मॉडल में, ठीक है, जो मैंने एग्जांपल बताया था स्टूडेंट वाला, स्टूडेंट मैनेजमेंट सिस्टम वाला, उसको जब हम रिलेशनल मॉडल में कन्वर्ट करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अभी आप कौन से समझ लीजिए ताकि आप खुद भी कर सकें, जितने आप खुद से ट्राई करेंगे उतना अच्छा रहेगा। अब देखिए वन टू मैनी रिलेशनशिप में क्या करना पड़ता है। वन टू मैनी रिलेशनशिप में क्या होगा, एक एंटिटी होगी, एक एंटिटी ए वन दी मैंने, एक एंटिटी यहाँ पर ए टू दी, रिलेशन दिया आर वन, ठीक है, कुछ यहाँ पर एट्रीब्यूट दे दिए मैंने, ठीक है, ये एट्रीब्यूट ये प्राइमरी की हो गया, ठीक है, ये कोई फालतू सा एट्रीब्यूट हो गया, ये भी कोई एक फालतू सा एट्रीब्यूट हो गया, और क्यू एक प्राइमरी की हो गई, ठीक हो गया। ये जो रिलेशनशिप बन रहा है वो वन टू मैनी का बन रहा है। तो इसको किस तरह से टेबल में ज्वाइन करेंगे, पहले क्या लिखा है, create a table for one side of a primary key. तो यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले जो ए वन है उसकी एक टेबल बनाएंगे, पी प्राइमरी की को रखेंगे, एट्रीब्यूट को रखेंगे, जितने भी इसके एट्रीब्यूट होंगे, ठीक है, इनको रख लेंगे।
दूसरा क्या करेंगे, दूसरी टेबल बनाएंगे ए टू नेम से, देखिए जो कि एंटिटी का नेम होगा, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर क्या करेंगे, include a primary key of a one side as a foreign key, यहाँ पर फॉरेन की भी इंक्लूड करेंगे। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले क्यू रखेंगे जो कि प्राइमरी की है इसकी, फिर एक एट्रीब्यूट है यहाँ पर मैंने एक्स और एक्स सेम दे दिया क्या, यहाँ पर वाई दे दिया मैंने इसको नेम, ठीक है। यहाँ पर क्या आ जाएगा, वाई इसका नेम होगा, ठीक है। और एक और एट्रीब्यूट इसमें आएगा, मतलब एक और कॉलम बनेगा जो कि किसको रिप्रेजेंट करेगा, पी को रिप्रेजेंट करेगा, जो कि एज अ फॉरेन की यहाँ पर एक्ट करेगी। ये क्या है, फॉरेन की है आपकी, ये क्या है आपकी प्राइमरी की है, और ये भी आपकी प्राइमरी की है, ठीक है। ये समझ में आ गया, काफी आसान है ये तो। इसके बाद ये क्या कह रहा है, मैनी टू वन रिलेशनशिप क्या होता है कि मैनी टू वन रिलेशनशिप में क्या होता है कि मान लीजिए एक एंटिटी हमारे पास ए वन नेम से रिलेशनशिप में है, रिलेशनशिप में है किसी और एंटिटी के साथ ए टू के साथ, और रिलेशनशिप है आर वन, ठीक हो गया। कुछ इसके एट्रीब्यूट होंगे, कुछ इसके भी एट्रीब्यूट होंगे। इसको नेम दे रहा हूँ पी, प्राइमरी की है, कोई क्यू है, ठीक है, एक एक्स है यहाँ पर और यहाँ पर जेड है जो कि ये प्राइमरी की है, ठीक हो गया। और यहाँ पर जो रिलेशनशिप है वो मैनी टू वन का रिलेशनशिप है। तो इस केस में क्या होगा, create a table for the many side of the with the primary key, ठीक है। ये यहाँ पर पी क्या है, प्राइमरी की है, तो वही करेंगे, ए वन एक टेबल बनाएंगे जिसमें पी क्या होगा, एक प्राइमरी की होगी, दूसरा एट्रीब्यूट क्यू ले लेंगे, और क्या करेंगे, ए टू एक टेबल ले लेंगे, ठीक है, इसके एट्रीब्यूट होंगे वो रखेंगे, पहले जेड एक प्राइमरी की आ गई, एक्स इसका बाकी का एट्रीब्यूट आ गया, और P as a foreign key यहाँ पर ले लेंगे, पी को फॉरेन की ले लेंगे जो कि यहाँ पर क्या है, प्राइमरी की की तरह एक्ट कर रही है। काफ़ी आसान रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करना। अब बात कर लेते हैं मैनी टू मैनी की। देखिए मैनी टू मैनी में क्या होता है कि एक एंटिटी आपकी ए वन नेम से और उसका रिलेशन है किसी और के साथ ए टू नेम से, जो कि एम इंटू एन रिलेशन का है। इसके कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, इन दोनों के लिए तो टेबल बनेगी ए वन और ए टू, ठीक है। जो रिलेशन नेम का, रिलेशन का नेम होगा उसके नेम की भी एक टेबल बनेगी, तीन टेबलें बनेंगी यहाँ पर। यहाँ पर इस केस में मैनी टू मैनी में तीन टेबलें बनती हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्या आ जाएगा, जैसे अगर मैंने यहाँ पर दिया पी दिया जो कि प्राइमरी की है, ठीक है, एक एक्स मैंने एट्रीब्यूट यहाँ दे दिया, ये वाई एट्रीब्यूट यहाँ पर है और यहाँ पर क्यू एट्रीब्यूट है जो कि प्राइमरी की है, ठीक है। तो क्या क्या इन्फॉर्मेशन आएगी, पी आएगा यहाँ पर, एक्स आएगा और बाकी के जो एट्रीब्यूट होंगे वो आ जाएंगे। ए टू में क्या आएगा, ए टू में क्यू आएगा जो ऐसा प्राइमरी की की तरह एक्ट करेगा, और यहाँ पर वाई आएगा और बाकी के जो एट्रीब्यूट होंगे वो आ जाएंगे। अब रिलेशनशिप में क्या आएगा, इसकी जो टेबल होगी इसमें क्या आएगा, इसमें आपका दोनों ही एट्रीब्यूट की प्राइमरी की आ जाएगी, ठीक है। जैसे कि क्या, यहाँ पर पी आ जाएगा और यहाँ पर क्यू आ जाएगा, ठीक है, और ये दोनों मिलके ही प्राइमरी की यहाँ पर बनाएंगे, ठीक हो गया। यहाँ क्या लिखा है, create a third table to present a many many relationship including foreign key of the both entities. तो यहाँ पर जो दोनों ही एंटिटी हैं उनकी जो प्राइमरी की होगी as a foreign key act करेगी, ये भी फॉरेन की है, ये भी आपकी फॉरेन की है। अब आता है आपका यूनिरी रिलेशनशिप। यूनिरी रिलेशनशिप में दो तीन टाइप आते हैं, जैसे one to one, one to many और मैनी टू मैनी वाले। वन टू वन वाले कैसे होंगे, देखिए एक एंटिटी है, ए वन नेम दिया, एक रिलेशनशिप के साथ बनी हुई है, ठीक है। यूनिरी में ऐसी होता है, इसी तरह का रिलेशनशिप होता है, इसको मैंने नेम दिया आर वन, ठीक हो गया। इसके कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे, एक पी दे दिया प्राइमरी की के लिए, ठीक है, और एक एट्रीब्यूट दे दिया मैंने एक्स, और एक किस टाइप का रिलेशनशिप है, वन टू वन वाला है। तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले एक टेबल बनेगी ए वन नेम से, जिसमें एट्रीब्यूट होंगे P as a primary key, X और यहाँ पर एक और एट्रीब्यूट होगा जो कि एज अ फॉरेन की होगा, जो कि पी को ही रिप्रेजेंट कर रहा होगा, ठीक है। इसको आप कोई भी नेम दे सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर दिया जैसे ए वन और ये आर वन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ए वन आर वन, जैसे एंटिटी इसमें ये किसकी तरह एक्ट करेगी, एज अ फॉरेन की की तरह एक्ट करेगी। और ये फॉरेन की किसको रेफरेंस करेगी, ये सी प्राइमरी की को रेफरेंस करेगी सेम टेबल पे, ठीक हो गया। अब देखिए वन टू मैनी में क्या होता है, अगर एक एट्रीब्यूट है ए वन, इसकी एक प्राइमरी की है पी और एक एट्रीब्यूट दे रखा है मैंने एक्स, ठीक है, रिलेशनशिप में है ये, और जो रिलेशनशिप है वन टू मैनी का है, इसको मैंने नेम दिया आर वन, ठीक है। तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, देखिए
सबसे पहले हम लोग लिखेंगे टेबल का नेम ए वन, ठीक है, फिर जो इसकी प्राइमरी की होगी उसको लिखेंगे, ठीक है, फिर एट्रीब्यूट्स लिखेंगे चाहे कितने भी एट्रीब्यूट्स हों, और फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक फॉरेन की लेंगे, ठीक है, जो भी अगर रिलेशन है उसके अकॉर्डिंग, जैसे मैं क्या कर रहा हूँ आर वन जो रिलेशन है उसका नेम ले लूँगा और ए वन जो एंटिटी का नेम है, जैसे मैनेजर्स एम्प्लॉय, तो मैनेजर एम्प्लॉय करके एक एंटिटी ले लूँगा, ठीक है, जो किसकी तरह एक्ट करेगी, एज अ फॉरेन की एक्ट करेगी। तो यहाँ पर देखिए जैसे इससे पहले वाले में क्या था, वन टू वन में वही चीज़ करेंगे यहाँ पर भी, ठीक है, वन टू मैनी में भी यही चीज़ सेम चीज़ होती है, लेकिन यहाँ पर फर्क कब पड़ जाएगा, जब मैनी टू मैनी होगा रिलेशनशिप। तो यहाँ पर देखिए एक एंटिटी ली मैंने, ठीक हो गया, और एक एट्रीब्यूट लिया, इसके कुछ एट्रीब्यूट होंगे, एक पी दे रहा हूँ एट्रीब्यूट प्राइमरी की के लिए, और एक एक्स दिया मैंने एट्रीब्यूट, ठीक है, और ये यूनरी रिलेशनशिप में है, और ये रिलेशन कैसा है, एम टू एन वाला रिलेशन है। ये हमारी कोई एंटिटी है ई वन, ठीक है, और ये कोई रिलेशन है हमारा। तो इसमें यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले टेबल का नेम लिखेंगे ई वन, ठीक है, उसमें हमारा एट्रीब्यूट आ जाएगा पी, ठीक है, जो प्राइमरी की होगा, और दूसरा एट्रीब्यूट आ जाएगा एक्स, ठीक हो गया। और फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक और टेबल हम लोग बनाएंगे जिसका नेम होगा रिलेशन। यहाँ पर देखिए हम दो एट्रीब्यूट लेंगे, सबसे पहला एट्रीब्यूट तो ये आएगा कि हमारा जो प्राइमरी की है, ठीक है, एंटिटी वन में वो आ जाएगा, और सेकंड क्या आएगा, सेकंड जो भी रिलेशन है, जैसे यहाँ एम्प्लॉय मैनेजर्स एम्प्लॉय है, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, एम्प्लॉय आईडी या फिर मैनेजर आईडी लिख सकते हैं कि मैनेजर की आईडी क्या है, जो कि एक्चुअली में एम्प्लॉय की ही आईडी होगी, ठीक है, इस तरीके से। तो दो एट्रीब्यूट्स आएंगे आपके, ठीक हो गया, ये समझ गए। अब देखिए बात करते हैं जनरलाइजेशन की और स्पेशलाइजेशन की, फिर हम बात करेंगे एग्रीगेशन की, और फिर हम लोग अपने लेक्चर को यहाँ पर फिनिश कर देंगे। अब जनरलाइजेशन कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो सबसे पहले मैं ये करता हूँ, एक एंटिटी ले लेता हूँ, ठीक है, और ये जो एंटिटी है वो दो सब पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है, ये आपका एंटिटी टू हो गई, ये एंटिटी थ्री हो गई, ठीक है। इसके सबके कुछ कॉमन एट्रीब्यूट्स होंगे, इन दोनों के जो कॉमन एट्रीब्यूट होंगे वो आपके एंटिटी वन में आएंगे, ठीक है। तो इसको मैं दे रहा हूँ पी, इसको नेम दे रहा हूँ क्यू, ठीक है, और इसमें पी आपका प्राइमरी की है। इसके भी कुछ एट्रीब्यूट होंगे, एक होगा एक्स, एक होगा आपका वाई, ठीक है, और इसके भी कुछ एट्रीब्यूट होंगे, एक दे रहा हूँ जेड नेम से और एक दे रहा हूँ ये आपका एक्स वाई नेम से, ठीक है, ये इसके एट्रीब्यूट्स हैं, ठीक हो गया। तो टेबल कैसी कैसी बनेगी, सबसे पहले एक टेबल बनेगी ई वन नेम से, ठीक है, उसमें आपके एट्रीब्यूट आ जाएंगे पी और क्यू, ठीक हो गया, ये चीज़ समझ गए। दूसरा क्या होगा, एक और टेबल बनेगी ई टू, जिसमें आपके एट्रीब्यूट आ जाएंगे एक्स और वाई, ठीक है, और यहाँ पर जो सुपर क्लास है उसकी प्राइमरी की भी आएगी, as a foreign key act करेगी यहाँ पर, ठीक है, ये किसकी तरह एक्ट करेगी, as a foreign key act करेगी, ठीक हो गया। फिर एक और आईडी बनेगी यहाँ पर कस्टमर, ई थ्री नेम से, जिसमें एट्रीब्यूट होंगे आपके जेड और एक्स वाई, दो एट्रीब्यूट्स होंगे, और एक और एट्रीब्यूट होगा जो कि क्या होगा आपका एंटिटी वन, एंटिटी वन की प्राइमरी की होगी जो एज अ फॉरेन की की तरह यहाँ पर एक्ट करेगी। ठीक हो गया, ये चीज़ समझ में आ गई। ठीक है, तो जनरलाइजेशन हो चाहे स्पेशलाइजेशन हो, आप क्या करेंगे, जितनी सब पार्ट्स में डिवाइड होगा उतने एंटिटी आप लोग बना, उतने टेबल आप लोग बनाएंगे। जैसे एक सुपर क्लास के लिए बन गया, फिर एक सब क्लास के लिए, एक दूसरे सब क्लास के लिए, ठीक है। और सब क्लास में जो प्राइमरी की होगी, सुपर क्लास में जो प्राइमरी की होगी, वो दोनों ही दोनों सब क्लासेस में क्या होंगी, एज अ फॉरेन की की तरह एक्ट होंगी, ठीक है। और बाकी जो एट्रीब्यूट होंगे वो हम ऐड कर देंगे। तो इस तरह से हम जनरलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। अब हम बात करेंगे एग्रीगेशन की, कि एग्रीगेशन को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, थोड़ा ध्यान से समझिएगा एग्रीगेशन को। अगर मान लीजिए मैंने एक एंटिटी ली ई वन, ठीक है, और एक एंटिटी ली टू ई टू, ठीक है, एक हमारी एंटिटी आ गई और ई थ्री, ठीक है, इसको थोड़ा नीचे कर लेते हैं, यहाँ पर स्पेस नहीं मिल रहा है मेरे को, ठीक हो गया। ई थ्री मैंने यहाँ पर एंटिटी ले ली। अब देखिए इस एंटिटी के एट्रीब्यूट होंगे, इसके भी एट्रीब्यूट होंगे और इनके भी एट्रीब्यूट होंगे, ठीक है। इनको नेम दे देते हैं फटाफट, पी क्यू आर एस टी और वी, मैंने ये एट्रीब्यूट के नेम दे दिए, ठीक है। यहाँ पर आर प्राइमरी की है, यहाँ पर पी प्राइमरी की है, यहाँ पर टी प्राइमरी की है, ठीक हो गया। अब इन सबको मैनेज कर रहा है एक मैनेजर, इसको यहाँ से हटा देते हैं, थोड़ा इसके अंदर कर लेते हैं ना, ठीक रहेगा ये, आर एस बना लिया मैंने, ठीक है। तो ये एक होल ऐसा रिप्रेजेंट कर रहा है एक एंटिटी को, ठीक है। ये जो आपका रेक्टेंगल ये इसको एज अ होल रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, एक एंटिटी समझ रहा है इसको। अब इसके बाहर से एक और रिलेशनशिप है, इसको मैंने आर वन नेम दिया, इसको मैंने आर टू नेम दिया, ठीक है। और यहाँ पर मैंने क्या करा, एक और एंटिटी बना दी ई फोर। अभी सवाल ये उठता है कि इसमें कितनी टेबल बनेंगे। इसमें टोटल देखिए एक दो तीन, तीन एंटिटी, चार एंटिटी, पाँच छः, दो रिलेशन। तो यहाँ पर चार एंटिटी हैं, दो रिलेशन है, तो यहाँ पर टोटल छः टेबल बनेंगी। सबसे पहले जो टेबल बनेगी वो ई वन की बनेगी, ई टू की बनेगी, ई थ्री की बनेगी और ई फोर की बनेगी। और क्या बनेगा आपका रिलेशन वन और रिलेशन टू की भी आपकी टेबल बनेगी। एट्रीब्यूट्स क्या क्या आएंगे ध्यान से देखिएगा, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले देखिए ई वन, ई वन की प्राइमरी की आएगी और बाकी के एट्रीब्यूट आएंगे, ठीक हो गया। बाकी के एट्रीब्यूट जितने भी एट्रीब्यूट आप रखना चाहें वो रख सकते हैं। ई टू, ई टू में प्राइमरी की है टी है, टी आ जाएगा आपका प्राइमरी की और वी आ जाएगा और बाकी के एट्रीब्यूट आ जाएंगे, ठीक हो गया। इसी तरह से ई थ्री में भी होगा, प्राइमरी की अगर पी है तो पी प्राइमरी की आ जाएगी, क्यू आ जाएगा और बाकी के एट्रीब्यूट आ जाएंगे। ई फोर एक एंटिटी है, ठीक है, इसके मैंने एट्रीब्यूट नहीं दिए, इसको मैं दे देता हूँ यहाँ पर, इसको मैंने दिया अल्फा, यहाँ पर बीटा, तो यहाँ पर अल्फा इसकी प्राइमरी की है, ठीक है, मैंने अल्फा एक प्राइमरी की दे दी, बीटा एक दूसरा एट्रीब्यूट दे दिया और बाकी के एट्रीब्यूट दे दिए, ठीक है। अब ये सब आ गया इसमें। अब जो मेन कंसर्न होता है यहाँ पर रिलेशनशिप का, ओके, रिलेशनशिप में क्या क्या डाटा आएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा यही है। देखिए रिलेशन वन है जो, उसमें क्या क्या आएगा, देखिए एंटिटी वन क्या प्राइमरी की आएगी, एंटिटी टू की प्राइमरी की आएगी और एंटिटी थ्री की प्राइमरी की आएगी। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका आर टी और पी, आर टी और पी, ये सब प्राइमरी की थे ना, ये सब आ जाएंगे, ठीक है, तीनों के तीनों। और आर वन की प्राइमरी की क्या बनेगी, इन तीनों को कंबाइन होके एक कंपोजिट की बनेगी जो इसकी प्राइमरी की होगी।
आर टू में क्या होगा, आर टू में से सबसे पहले एंटिटी वन, एंटिटी टू, एंटिटी थ्री की प्राइमरी की आ जाएंगी, जैसे कि आर, टी और पी, ठीक है। ये तो आएगा ही, एक्स्ट्रा एक और चीज आएगी, जो यहाँ पर एंटिटी फोर थी इसकी जो प्राइमरी की थी, अल्फा यहाँ पर प्राइमरी की मान रहा हूँ, ठीक है, तो अल्फा भी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, और ये सब मिलके एक प्राइमरी की बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से एग्रीगेशन को रिप्रेजेंट करते हैं इस टेबल की फॉर्म में। अब जो हमने यहाँ पर क्या किया था, स्टूडेंट ई आर डायग्राम बनाया था, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको रिलेशन टेबल में कन्वर्ट करना सिखाऊंगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.